नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ हैं और अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हींग इस पदार्थ के बारे में जानकारी लेंगे। ये जो हींग आपके किचन में 24/7 होता है, इसका इस्तेमाल आपके अलग-अलग बीमारियों में आप कैसे कर सकते हैं, कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें आप परहेज़ के स्वरूप में हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं और किन लोगों ने या फिर कौन सी बीमारियों में हींग ज़्यादा मात्रा में खाना या फिर हींग डाले हुए पदार्थ अधिक मात्रा में खाना अच्छा नहीं है, इस सब के बारे में हम पूरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं। दोस्तों, हींग जो होता है यह एक वृक्ष का निर्यास होता है, यह चिक होता है, गम होता है और ये ज़्यादातर के बाहर से अपने देश में आता है। हींग जो होता है ये उग्र होता है, उष्ण तीक्ष्ण होता है, उसका, उसको स्मेल अलग टाइप का रहता है। इसके वजह से ये शरीर में वात और कफ ये दो दोष कम करता है। यह उष्ण होने के वजह से शरीर में पित्त दोष बढ़ाता है। इसके अनुसार ही हमें देखना चाहिए कि हमारे अलग-अलग बीमारियों में ये हमें किस प्रकार से फ़ायदा देता है। अभी देखिए दोस्तों, काफ़ी सारी ऐसी आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं जिसमें हींग का इस्तेमाल किया जाता है। अभी जो भी हींग मार्केट में मिलता है, हमें जो भी हींग मार्केट में मिलता है वो काफ़ी सारा मिलावट से युक्त होता है। हीरा हींग, हीरा हींग करके एक हींग का प्रकार होता है जो आपको पंसारी पे पास या फिर आपके आजू-बाजू में दुकान में मिल जाएगा। यह हींग जो रहता है ये अच्छे क्वालिटी का होता है और इसमें औषधि गुण भी होते हैं। तो इसके लिए अगर आप हीरा हींग थोड़ा सा कॉस्टली होता है, इसको अगर आप लेके आते हैं, इसके ऐसे, अ, टुकड़े मिलते हैं, वो टुकड़े आपको लेके आने होते हैं, उसको पीस कर उसकी पाउडर करके आपको एक डब्बी में रखना होता है और वो अगर आप खाने में भी इस्तेमाल करेंगे तो आपको एडिशनल बेनिफिट्स उसके मिल सकते हैं। अभी देखिए, हींग जो होता है वो उष्ण होता है, वात कफ कम करने वाला होता है, उसके वजह से हींग यह अग्निमांद्य में काम आता है। ऐसे काफ़ी सारे लोग होते हैं जिन्हें भूख अच्छे से लगती नहीं, खाना सामने आने के बाद उनको ऐसे लगता है कि खाना नहीं खाना चाहिए, बदहाजमी होती है, पेट फूला हुआ लगता है, खाना खाने के बाद गले के नीचे उतरता नहीं है, मुंह में थोड़ा सा पानी जैसे आता है। तो ये सब जो लक्षण होते हैं, भूख न लगना, खाना नहीं पचना, इसे अग्निमांद्य ऐसे Ayurvedshastra में बोलते हैं। तो अगर ऐसा आपको है, अग्निमांद्य है आपको, तो आप हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं। हींग जो है वो दीपन क्वालिटी का होता है। दीपन माने अपनी जो अग्नि होती है, जाठराग्नि होती है, उसे वो बढ़ाता है।
तो अगर ऐसे लक्षण हैं आपको कि आपको भूख बरोबर से नहीं लगती है, खाना बरोबर पचता नहीं है, खाना खाने का इच्छा नहीं होता, दिल नहीं होता, मन नहीं करता, तो ऐसे समय पर आप क्या करिए, एक चम्मच नींबू का रस लीजिए, उसमें पाव चम्मच से भी थोड़ा कम, यानी अप्रॉक्सीमेटली 100 टू 200 मिलीग्राम इतनी मात्रा में, देखिए 100 टू 200 मिलीग्राम इतनी मात्रा में आप हींग लीजिए और दो चुटकी सेंधा नमक या फिर नमक लीजिए, उसको हल्का सा आप गर्म करिए और इसको आपको पीना है। सुबह में, दोपहर को और रात को खाना खाने के पहले आपको इसको ले लेना है। अगर 10 से 15 दिन तक अगर आप ये उपचार करते हैं तो आपकी अग्नि जो है, डाइजेशन जो है वो सुधरेगा, आपको खाना खाने का इच्छा होगा, भूख लगेगी, खाना अच्छा लगेगा और आपका जो अग्निमांद्य है वो कम हो जाएगा। तो ऐसे लक्षण है तो ज़रूर आप दोस्तों हींग का इस्तेमाल करिए। दूसरी जो चीज़ है वो है उदरशूल। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग बाहर जाते हैं, खाना खाते हैं, शादी है, पार्टी है, दोस्त लोगों के साथ जाते हैं, तो अपना खाना थोड़ा गरिष्ठ होता है, पचने में भारी होता है और थोड़ा ज़्यादा मात्रा में हम लोग खा लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, पेट फूलता है, पेट में गैसेस बनने लगते हैं और उदर में शूल होता है, पेट दर्द चालू होता है। तो ऐसा अगर आपको उदर दर्द अचानक से चालू हुआ, पेट में दर्द अचानक से चालू हुआ, तो आप हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी क्या करना है आपको, पाव चम्मच जीरा लेना है। जीरा थोड़ा सा आप गर्म करके ले लीजिए, जीरा पाव चम्मच लीजिए, उसमें जैसे मैंने पहले बताया वैसे 100 टू 200 मिलीग्राम इतना हींग ले लीजिए। हीरा हींग रहेगा तो अति उत्तम। और उसमें दो चुटकी नमक डालिए और गर्म पानी लीजिए, एक कप गर्म पानी लीजिए और इसको आप खाना खाने के पहले सेवन करिए। एक चार-चार घंटे में भी अगर आप सेवन करते हैं तो जो पेन आपको है, पेट में अगर दर्द हो रहा है गैस की वजह से, खाना न पचने की वजह से, तो वो दर्द भी आपका अच्छे से कम हो सकता है। और भी क्या है कि जहाँ पे आपको दर्द है पेट में, समझो आपको नाभि के ऊपर दर्द हो रहा है, नाभि के नीचे दर्द हो रहा है, वहाँ पे आप हींग पानी में मिला के उसका लेप भी लगा सकते हैं। अगर आपका पेट साफ नहीं होता है तो हींग एरंडी का तेल में मिला के गर्म करके उसका भी आप लेप लगा सकते हैं। दोस्तों जो भी आप लेप लगाएंगे ना, वो लेप जो होता है वो दो घंटे रखना होता है और दो घंटे के बाद उसको आपको निकाल देना रहता है। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं जिससे कि आपका जो पेन है, पेट में दर्द हो रहा है, वो कम हो सकता है। कभी-कभी क्या होता है कि कुछ लोगों को पेशाब में प्रॉब्लम होती है, किडनी स्टोन होता है और उसके वजह से एक साइड में कुक्षी में ठीक है, एक ही बाजू में पेट के एक साइड में दर्द होना चालू होता है और काफ़ी तेज़ दर्द होता है। अचानक से रात को कभी-कभी ऐसा दर्द जो रीनल कोलिक बोलते हैं उसको, किडनी स्टोन के होने, होने के वजह से होने वाला दर्द, ऐसा दर्द अचानक से चालू होता है। तो ऐसे समय पर भी अगर आप पानी लेते हैं, उसमें हींग डाल के उसका लेप जो है वो वहाँ पे पूरा रीजन पे आप करते हैं और थोड़ा गर्म सेक वहाँ पे देते हैं तो वो दर्द भी कम होते हुए देखा जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों उदरशूल में ये हींग का प्रयोग आपको करना चाहिए। छोटे बच्चे होते हैं जो भी 1 साल के, 2 साल के, 3 साल के ऐसे छोटे बच्चे होते हैं या फिर 6-7 महीने का बच्चा होता है, तो उनको भी अगर पेट में दर्द होता है, पेट कभी-कभी फूल जाता है उनका, दूध उनको पचता नहीं है या फिर खाने में कुछ बाहर की चीज़ आती है उसके वजह से पेट में गैसेस होते हैं, तो ऐसे समय पर भी अगर आप उनके पेट पर थोड़ा सा ही हींग लेना है, बच्चे लोगों को क्या है ज़्यादा नहीं लगाने का हींग, क्योंकि हींग उष्ण होता है तो उनकी स्किन एकदम से डेलिकेट होती है, तो अगर आप ज़्यादा लगाएंगे हींग तो उनको वहाँ पे, अ, ईचिंग होगा, फफोले हो गए, जलन होगी, रैशेस आएंगे। तो थोड़ा सा मात्रा में आपको पहले लगाना है। अगर एक 6-7 महीने का बच्चा है तो थोड़ा सा ही लगाइए, 3-4 साल का अगर आपका, अ, बच्चा है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में वहाँ पे आप हींग, हींग का लेप लगा सकते हैं। 2-3 घंटा आपको लेप रखना है और बाद में उसको निकाल देना है। तो इस प्रकार से उदरशूल में बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, सभी लोगों को उदरशूल में ये हींग बहुत काम देता है। उदरशूल माने पेट का दर्द, पेट के दर्द का जो भी समस्या, समस्या है उसमें यह हींग अच्छे से काम देता है। उसके बाद कुछ लेडीज़ होती है जिनको मासिक धर्म जब आता है, महीना आता है, तब पेन होता है, उस समय भी आप अगर हींग का लेप पेट को लगाते हैं तो भी फ़ायदा होता है। और कुछ लेडीज़ ऐसे होती है जिन्हें महीना जो होता है वो समय-समय पर नहीं आता, 1 महीने के बाद आना चाहिए वैसे नहीं आता, 2 महीने के बाद, 3 महीने के बाद, 4 महीने के बाद ऐसे महीना आता है और उनको ब्लीडिंग भी ज़्यादा होता नहीं है, कम ब्लीडिंग होता है। ये सब क्या है कि हार्मोन का डिस्टर्बेंसेस होता है, हार्मोन का इम्बैलेंस होता है, पीसीओडी जैसी बीमारियां होती है, इसमें ये प्रॉब्लम होती है। आजकल बहुत सारे लेडीज़ को ये पीसीओडी की तकलीफ़ है। तो ऐसे लेडीज़ ने, ऐसे महिलाओं ने अगर अपने खाने में हीरा हींग अगर रखा तो उनको फ़ायदा हो सकता है। जो भी आप सब्ज़ी बनाएंगे, जो भी आप दाल बनाएंगे, उसमें आप हीरा हीरा हींग डालना चालू करिए। हींग क्या है? हींग स्त्री पुष्प जनन है। हींग स्त्री पुष्प माने जो भी, अ, बीज होता है, स्त्री बीज होता है, जो भी ओवम होता है, वो जब बनता है उसकी प्रोसेस को हेल्प करता है। शास्त्र में बोला है कि हींग जो है वो स्त्री पुष्प जनन है। इसके लिए ऐसे समय पर भी अगर आपको महीना बरोबर नहीं आ रहा है तो आप खाने में ज़रूर हींग का इस्तेमाल करें। धीरे-धीरे आपका जो महीना है वो बरोबर से आना चालू हो जाएगा। हींग जो है यह, अ, दांत का दर्द, कभी-कभी क्या होता है कि अचानक से दांत में दर्द चालू होता है, दांत जो रहते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, वहाँ पे सूजन आती है और दर्द चालू होता है। तो ऐसे समय पर भी आप हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब दांत का दर्द चालू होता है तो क्या करना होता है कि आप गंडूश करिए। तिल का तेल होता है, देखिए वो तिल का तेल लेना है, एक कटोरी भरकर तिल का तेल लेना, थोड़ा सा गर्म करना, उसमें थोड़ा सा नमक डालना और वो मुंह में लेना है। मुंह में लेकर जहाँ पे आपको दर्द हो रहा है ना, वहाँ पे उसको तिल का तेल जो होता है उसको घुमाना है और जब तक आपको कंट्रोल रहेगा तब तक वो मुंह में पकड़ना है और उसको थूक देना है। ऐसे दो तीन बार करना और ऐसे करने के बाद थोड़ा सा अच्छे से गर्म पानी से कुल्ला कर देने का और उसके बाद एक रुई लेनी, रुई जो होती है कॉटन का पीस लेना है और उसमें थोड़ा सा हींग डाल के उसकी वो जो रुई होता है, रुई का पीस होता है, उसको आपको दांत में पकड़ लेना है। ऐसा भी अगर आप करते हैं तो अगर दांत का दर्द जो इमरजेंसी में होता है वो आपका कम होता है और आपको कभी-कभी पूरा आराम भी पड़ जाता है। तो दांत के दर्द में आप ज़रूर हींग का इस्तेमाल करिए। इसके बाद साइकोलॉजिकल जो विकार है, आजकल हम देखते हैं कि काफ़ी सारे लोगों को stress related, anxiety related, depression related ऐसे बहुत सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होते हैं, मानसिक विकार होते हैं, कुछ अच्छा नहीं लगता, मूड डिप्रेस्ड लगता है। तो ऐसे समय पर भी अगर आप खाने में जो भी आपका खाना बनता है उसमें अगर आप हीरा हींग डाल के अगर खाएंगे तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। Ayurvedshastra में हींग जो है यह मानसिक विकारों में इस्तेमाल किया गया है। बहुत सारी दवाइयाँ हैं जैसे कि हिंगवाष्टक चूर्ण है, हिंगवादि घृत है, हिंगू द्विरुत्तर चूर्ण है। तो ऐसे बहुत सारी दवाइयाँ हैं जिसमें हींग का इस्तेमाल किया जाता है और ये दवाइयाँ मानसिक विकारों में, डिप्रेशन, एंजाइटी ऐसी जो मन के रिलेटेड जो बीमारियाँ हैं उसमें फ़ायदा देती है। तो ऐसे अगर आपको प्रॉब्लम है, कुछ भी स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम है, आजकल काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, तो ऐसे अगर आपको प्रॉब्लम है तो आपके खाने में ज़रूर आप हीरा हींग रखिए। दोस्तों इस प्रकार से हींग जो है वो आप अलग-अलग प्रकार के बीमारियों में यूज़ कर सकते हैं। ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारा वीडियो ज़रूर लाइक करिए। ये वीडियो जो है ये व्हाट्सएप, फेसबुक इस माध्यम से आप बहुत सारे लोगों तक शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करके रखिए, जिसके वजह से आपको ऐसे ही आपके हेल्थ के बारे में बहुत अच्छे-अच्छे नए-नए वीडियो हर रोज़ मिलते रहेंगे। दोस्तों अभी यहीं पर रुकता हूँ, आगे चलकर कुछ नया वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। तब तक धन्यवाद।